बच्चों, पुरानी जमाने में जादतर घरों में आमों के पेड़, फल फ्रूट के पेड़ हुआ करते थे और उस टाइम में नानी दादी लोग अचार मुरब्बे डालने के बाद जब ठक जाती थी तो उन आमों को घर में ही पका ले दी और इंजोई गर दी थी लेकिन आज के जमाने में पेड़ बहुत कम हो गएं, कहीं कहीं रेर ही हमें आमों के पेड़ दिखने लगें अगर आप किया भी आमों के पेड़ हैं या फिर आपने भी मार्केट से ले लिए धेर सारे कच्चे आम तो आप उन्हें घर में कैसे पकाएं आज वो देखेंगे बच्चों मेरे घर भी इस टाइब के बड़े बड़े आम थे जो कि मुझे समझ नहीं आ रहा था इन आमों को कैसे पकाऊं मैंने सूचा इसके लिए तो आम वाले कुछ कैमिकल लगाते हैं पर मेरे पास तो वो कैमिकल नहीं था तो मैंने जो जुगाड लगाई वो मैं आपके साथ शेयर कर रहे हूँ मैंने ये जरूर सुना था नानी दादी से कि ये जो प्याज होते है ना प्याज अपनी गर्मी से अपनी हीट से किसी भी चीज को पका देते हैं आज मैंने वही चीज फॉलो की है और मैं चलो कैसे हो चलो चलते हैं कुछ नया सा करने तो यहाँ पर मैंने एक कार्टून लिया है, कार्टून में नीचे पेपर डाला है, पेपर पता है क्यों डाला जाता है, पेपर पर जो इंक होती है, वो भी एक कैमिकल वाली होती है, कार्बन वाली होती है, जिससे ज़्यादा तर यह लोग फ्रूट्स या सबजी को पकाते ह तो यहाँ पर मैंने वही पेपर को यूज किया है, जिससे उसका इंक का भी कुछ काम हो जाया, और फिर मैंने यहाँ पर केरियां जो कच्छे आम थे, मोटे मोटे उनको रखा है, और प्याजों को डाल कर एक अंधेरे वाली जगा पर रख दिया है, अलमारी में, कवर करके, और इसे मैं तीन दिन बाद या चार दिन बाद देखूंगी। और हाँ बच्चों चैनल पर अगर नए आयो अभी तिक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजे। चार दिन बाद मैं इस कार्टून को निकाल कर आपके सामने देख रही हूँ और फिर देखते हैं इस आम की क्या कंडिशन है चलिए पहले आम को देखी लेते हैं पेपर हटा लेते हैं उसके बाद आप देखेंगे वाओ ये केरियां वही लगी नहीं रही हैं ये बिलकुल प उठा रहे हो तो आपको महसूस हो रहा है कि आम बन चुके हैं चार से पांच आम तो बिलकुल पक चुके हैं बाकी में एक दिन की कसर मुझे दिख रही है तो बाकी को तो मैं अभी रखूंगी इसी में लेकिन चार से पांच आम को मैं निकाल लेती हूँ अब क्यूंकि आम पकाना शुरू करते थे तब हमने पानी में इसे नहीं धोया था अगर पानी में धोते ना तो यह आम पकता ही नहीं तब मैंने पहले ऐसे ही रख दिया था अब मुझे पानी के अंदर इसमें डालने की बहुत ज़्यादा जरुवत है तो दो-तीन घंटे हम इसमें को पानी मे डाल देते हैं फिर मैं देखती हूँ यह अंदर से कैसे निकलते हैं तो आप कियां भी अगर पेड़ है या फिर आप कियां भी कुछ ऐसे कच्चे आम आ गए और अचाहर डालने का मन नहीं है इन्हें पकाने का मन है तो घर पर यह आप इन आमों को पका सकते हो इस वीडियो क आखिर तक देखिए बहुत सारी ऐसी बातें बताऊंगी जो आपने सोची नहीं होंगी बाकी के आम जो हैं इनमें थोड़ी सी कसर मुझे लग रही है तो इसे मैं कवर करके रख देती हूं वापिस से मैंने वैसे ही कवर करके रख दिया है इसे एक दिन और रखने के लिए य चलिए आगे बढ़ते हैं इस आम को चेक कर लेते हैं यह आम है कैसा पानी से आमों को मैंने निकाल दिया है यकीन नहीं हो रहा इन आमों को मैंने कैसे पका लिया है तो चलिए अब कुछ कट भी कर लेते हैं जो श्रिंक श्रिंक से लग रहे थे ना पानी में डलने के बाद बिल्कुल ठीक हो गए है, ये देखिए बहुत अमेजिंग ये 400 आम बनकर तयार हो गए है, बहुत स्वाद है, बहुत ही टेस्टी है तो आप इसे घर पर ही पकाए बिना कैमिकल के पकाने में मुझे ये बहुत अच्छा एसास हुआ कि ये ओवर भी नहीं है, कई-कई ऐसे सड से जाते है बिल्कुल सडे भी नहीं है, बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल जैसे नॉमल आम हम पके हुए मार्किट से लाते हैं ना वैसे ही पक्कर त्यार हुए हैं बच्चों, इस सीजन में आम तो भरपूर आ रहे हैं, हर घरों में आम आ रहे हैं ये आम हम बिना सीजन के कैसे खाएं, बिना कलर के, बिना पिज़र वेटिव के, ये सेफ हमारे यां कैसे रहे हैं, चलिए उसे देख लेते हैं, जिस आम को आप जैसा भी कलर का रख रहे हो, वैसा ही color आपको हमेशा मिले हमेशा से मतलब है next season तक आप आम उसको use कर सको तो वो कैसे क्योंकि अभी तो आम बहुत आ रहे हैं अगर हम इस समय आम रखेंगे तो जब आम हमारे पास नहीं होते बिना season में भी हम आम का enjoy कर सकते हैं mango shake बना सकते हैं आईस्क्रिम बना सकते हैं किसी भी टाइब की pudding बना सकते हैं मेरे पास भी आज आम कुछ जादा थे मैंने इस तरीके से कट कर लिया है आमों को इस समय जो आम आ रहे हैं आमों के अंदर जाला नहीं है तो हमें ये वाली आम जरूर रखने चाहिए बाद में आम मिलता तो है थोड़ा महंगा भी जादा हो जाता है और आमों में जाला आ जाता है तो वो आम रखने में थोड़ी दिक्कत आती है तो आप भी कोशिश कीजिए बच्चों इस समय जो आम आ रहा है न उससे आप इस तरीके से रखिए और मैं गैरिंटी देती हूँ कि बिल्कुल अगर आपने इसी तरीके से इन ट्रिक्स के साथ रखा इन आमों को तो आप बहुत कम जगा में फ्रीजर में इन आमों को रख सकते हो और बहुत ही अच्छे से उसका बिना सीजन में इन्जोई कर सकते हो सारे आमों को कट कर लिया है जो भी कलर के आम है मतलब कुछ सफेदा आम है कुछ केसर है जो भी आम हो उससे साथ से आप कट कीजिए अब यहाँ पर मैंने एक मिक्सी के जार में आमों को डाल दिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ी चीनी तो देखा ना बच्चों इनमें चीनी डालना बहुत जरूरी होता है चीनी ही हमारे आम को पिजब करती है पीसने के बाद आप इससे जिप लॉक में डाल दीजे ये जिप लॉक आपको आसानी से किसी भी लोकल मार्किट से मिल जाएंगी और आप इस तरीके से डाल कर और अच्छे से पैक कर दीजे जिप लॉक में इसलिए डाल रही हूँ इससे आपको फ्रीजर में बिलकुल कम जगा लगेगी इसे रखने के लिए अभी तो मैं रखती जा रही हूँ मैं आपको आगे बताऊंगी इसे कैसे हमें फ्रीजर में रखना है दूसरे भी जो आम है उसे भी चीनी डाल कर मैं इसी तरीके से पीस लेती हूँ आपने देखा बच्चों इन आमों को हम प्लेट के उपर अभी पहले क्यों रख रहे हैं और ऐसे क्यों रख रहे हैं क्योंकि जब मैं फ्रीजर में रखोंगी ना ये पहले पूरे जम जाने दीजिए तब इसकी प्लेट हटा के और मैं यूं सामने रख दूँगी सीधा करके तो कम जगा में बहुत सारा आम हम रख सकते हैं बच्चों कच्चा आम हमें बहुत पसंद आता है जैसे कि हमें लगता है आलू की तरह 12 महीने ये मिले लेकिन ऐसा तो होता नहीं है पर इस आम को हम कच्चे आम को 12 महीने ये यूज़ कर सकते हैं वो कैसे बच्चों, चलो देख लेते, उसे भी आप इस तरीके से खील कर कट कर लीजे, कट करने के बाद मैंने पहले से भी अल्रेडी थोड़ी कट करके रखी हैं, अब इन्हें पिजब करने के लिए हमें चाहिए नमक, बच्चों, आज का वीडियो केरी से शुरू हुआ औ अंग बनाया, और जब कभी आम एक्स्ट्रा आ जाते हैं, तो हम इसको स्टोर कैसे करें, जब बिना सीजन में आम को खाएं, और जब कैरियों आती हैं, और कैरियों को हम स्टोर कैसे करें, जैसे के बिना सीजन की हम चट्नी बनाएं, कैरी की, और पानी-पुडी का पानी ब तो मैंने पहले से भी अल्रेडी केरियां काट के रखी हैं, छोटे बड़े पीस आप अपने हिसाब से काट सकते हो, उसमें हम इस तरीके से केरियां डाल देंगे, आप किसी बॉक्स में रख सकते हो, या फिर जिप लॉक में रखिए, जो भी आप रेसिपी बनाओगे, थोड का ये भी सवाल होगा, कि आम तो अभी आये ही हैं, मतलब अच्छे आम तो अभी आये हैं, तो बाद में भी तो रख सकते हैं, रख सकते हैं, पर बाद में आम जाले वाला आता है, महंगा भी बहुत हो जाता है, और टेस्ट भी इतना अच्छा नहीं होता, अभी जो आम आ वो टेस्टी भी है, जाला भी नहीं है, तो ये आम रखना ज़्यादा अच्छा है, अब चलते हैं इसे फ्रीजर में रखने के लिए, जब ये सैट हो जाएगा आम, टाइट हो जाएगा, तब मैं सीधा करके इसे इस तरीके से रख सकूँगी, मैं ऐसे डबों में भी भरके पर डबों से थोड़ी जगा जादा गिरती है, पॉलितिन से थोड़ी जगा कम गिरती है, इसलिए मैंने सोचा ये तरीका जादा अच्छा है, वैसे आपकी इक्चा है, आप चाहें तो डबों में भी रख सकते हो, तो देखा आपने ये मैंने प्लेट हटा के, जब मैंने आम के पैकेट्स को इस तरीके से रख दिया है, टाइट होने के बाद, तो बहुती कम स्पेस में इसे हमने रख लिया है, तो आज के वीडियो में बच्चों आपने देखा, हम घर में ही आमों को कैसे पकाएं, आमों को बिना सीजन में कैसे इसका इंज़ए करें, और कैसी लगी बच्चों ये ट्रिक मुझे कॉमेंट करके जरू बताएं, पसंद आये तो लाइक कीजिए, जादा सदा शेयर कीजिए फ्रेंड्स और फैमिली को